अब आपने प्रोजेक्टर तो खरीद लिया या प्रोजेक्टर खरीदने का सोच रहे हो entertainment के लिए, आप अपनी मूवीज़ देखने के लिए, कोई भी cinema देखने के लिए अपने घर की दीवार पे प्रोजेक्टर आप ले लेते हो, घर की दीवार पे उसे चलाते हो, मज़ा आता है शुरू शुरू में, लेकिन आगे आगे क्या होता है, एक दिक्कत आने लग जाती है और वो कॉमन सी दिक्कत है जो ये video हर इंसान के काम आएगी जो प्रोजेक्टर लेने का सोच रहा है या वो ऑलरेडी एक प्रोजेक्टर यूज़ कर रहा है। ये वीडियो स्किप मत करना, बहुत यूज़फुल है। जो है कि प्रोजेक्टर के लेंस के अंदर में डस्ट आ जाती है, धूल आ जाती है, उसको कैसे साफ करोगे आप? अब अगर आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है और आप डस्ट को साफ करना चाहते हैं, ये वीडियो आपके यूजफुल हो सकता है, लेकिन बहुत सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो आज मैं आपको सिंपल सा तरीका बताऊंगा। दस रुपये का खर्चा आपका ज़रूर लगेगा, लेकिन प्रोजेक्टर के इस लेंस के अंदर जो डस्ट आ जाती है उसको हम कैसे क्लीन कर सकते हैं, तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल आप लोगों के लिए होने वाली है। अब इस वीडियो को मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। बहुत सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट मैं आपको इस वीडियो में साथ-साथ बताता रहूँगा, तो सुनना बहुत ध्यान से देखने के साथ-साथ में। तो चलो मैं बताता हूँ कि जो लेंस के अंदर डस्ट आ चुकी है उसको हम कैसे क्लीन करते हैं, दस रुपये का क्या खर्चा लगेगा इसको क्लीन करने के लिए।
आप देख रहे हैं B R tech films. Amazing tech videos पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब कीजिए।
सबसे पहले तो कॉमन सी बात है कि आपको प्रोजेक्टर खोलना पड़ेगा। अब खोलने के लिए इस चीज़ का ध्यान रखना, आप प्रोजेक्टर को कहाँ पे रख के खोल रहे हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर मान लो इस, इस टेबल के आसपास में धूल है या खिड़की खुली हुई है या दरवाजे खुले हुए हैं, हवा चल रही है, तो भाई साहब अगर आपने प्रोजेक्टर खोल दिया तो जो चल रहा था ना वो भी ख़राब हो जाएगा। तो इस चीज़ का आपको पहले से ध्यान रखना है। वारंटी के अंदर प्रोजेक्टर है तो कंपनी से बात कर सकते हो। अब ये प्रोजेक्टर वारंटी के बाहर हो चुका है, अब इसके लेंस में डस्ट आ चुकी है। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, अब यहाँ पे हमको चार पेज मिलते हैं। यहाँ पे एक, दो, तीन और एक चार, और भी कुछ होगा तो मैं चेक कर लूँगा। इन चारों पेज को पहले मैं जो है खोल लेता हूँ। तो चार नहीं पांच पेज थे, जैसे मैंने बोला कि मैं चेक कर लूँगा, तो चार पांच पेज थे, एक, दो, एक पीछे का था, यहाँ तीन, यहाँ चौथा और यहाँ पांचवा। इन पांचों पेज को मैंने जो है यहाँ पे खोल लिया है, इनको स्क्रूज को खोल लिया है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनो, अगर आप लोगों को बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, कभी ज़िंदगी में पेचकस पकड़ा नहीं है, कुछ चीज़ों को खोला नहीं है, तो यहीं पे इस वीडियो को बंद कर दो। इस वीडियो को उसके आगे मत देखना, फिर कमेंट्स में आके मुझे मत बोलना आपसे कोई गलती हो गई या दिक्कत आ गई। बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, थोड़ी बहुत इलेक्ट्रॉनिक्स की, तभी उसके बाद में ये काम करना, ठीक है। और मैं आपको आसान तरीका बता रहा हूँ। तो यहाँ पे ये जब मैंने पांच पेज खोल लिए हैं तो उसके बाद में आपको ये जो एरिया है इस तरीके से खुलता हुआ नज़र आ जाएगा। तो इसको पलट देता हूँ मैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने खोल दिया है। अभी ये पूरा पैक्ड है, यहाँ पे इस तरफ आप देख सकते हैं पैक्ड है। अब यहाँ पे ये वाली वायर को मैं यहाँ से आराम से निकाल लूँगा, क्योंकि यहाँ पे ऊपर बटन्स की वायर है ये, ताकि ये पीछे वाला पैनल जो है मेरा ईजिली यहाँ से रिमूव हो जाए।
तो मैंने इसकी वायर को यहाँ से निकाल लिया है बड़े आराम से, वायर टूटनी नहीं चाहिए, ये बहुत ज़रूरी बात है। अभी अभी देखिए यहाँ पे हुआ गया है, प्रोजेक्टर हमारा, हमारा सिर्फ पैनल खुला है प्रोजेक्टर का, और ये कीस्टोन वाली की है जो यहाँ पे बाहर आ रही है पहले से ही, तो ये ध्यान रखना आपको टूटे ना। अभी हमने लेंस नहीं खोला है, इस लेंस को हमने अंदर से साफ़ करना है। बाहर से आकर आप साफ़ करेंगे, बाहर से कभी भी रुमाल वगैरह से साफ़ ना करो तो अच्छी बात है। यही कहूँगा, पहले बाहर से साफ़ करने के लिए तो आपको क्या है कि यार घर में आपके देखो चश्मे का इस तरह का कपड़ा मिल जाएगा, या माइक्रोफाइबर क्लॉथ बोलते हैं इसको, तो बाहर से तो हमेशा आप इससे क्लीन करो, कोई रुमाल या कोई और कपड़ा आप यूज़ मत करना। खैर इसकी अभी हमें ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे हमारा जो दस रुपये का मेन खर्चा आएगा वो इस चीज़ का आने वाला है। कॉटन बड्स किसी भी मेडिकल की शॉप में मिल जाएंगे ये कॉटन बड्स, दस रुपये का या बीस रुपये का पैकेट आता है, दस रुपये का पैकेट मिल जाता है छोटे वाला, बढ़िया क्वालिटी का बीस रुपये का, तो दस रुपये वाले से हमारा काम जो है यहाँ पे चल जाएगा। तो ये हमारे काम आने वाले हैं। अब क्योंकि हमें इस लेंस को अंदर से साफ़ करना है तो हमें ये ऊपर का पैनल जो है इसको रिमूव करना होगा। तो पहले इस ऊपर के पैनल को रिमूव करना पड़ेगा हमको। तो यहाँ पे पहले ये वाले पेज खोल के देख लेते हैं कि इनकी ज़रूरत है खोलने की या नहीं, वो आप समझ जाएंगे। वैसे मुझे नहीं लगता, क्योंकि यहाँ पे पैनल खोलने के लिए यहाँ पे ऑलरेडी पेज दे रखे हैं, बट इसको भी मैं फ़िलहाल में खोल लेता हूँ क्योंकि हमें पूरा ही इसको रिमूव करना है, और एटलीस्ट आप इसका एक टेयर डाउन भी देख पाओगे। तो इसको भी मैं यहाँ पे धीरे से जो है खोल लेता हूँ, रिमूव कर लेता हूँ। तो टीयर डाउन भी आप लोगों के लिए हो जाएगा एक तरीके से। इसका पैनल हटाने के लिए सबसे पहले हमको इसकी पीसीबी जो है ऊपर से इसको हटाना पड़ेगा। तो वायर्स का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है हमको, क्योंकि कौन सी वायर कहाँ लगी है वो मिसप्लेस ना हो जाए, ये चीज़ों का हमको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। तो पीसीबी हमको पहले इसकी रिमूव करनी ही पड़ेगी। तो पीसीबी अभी हम नहीं हटा रहे हैं, हम पहले क्या करते हैं, हम पहले ये वाले स्क्रूज खोल लेते हैं जो यहाँ पे दे रखे हैं। एक ये वाला स्क्रू है और एक ये वाला स्क्रू है यहाँ पे, इसको मैं खोल देता हूँ क्योंकि हमें ये प्लान पैनल हटाना है। और फिर से कह रहा हूँ, इन चीज़ों की अगर आपको बेसिक नॉलेज नहीं है तो ये काम मत करना। और दूसरी बात, जहाँ पे भी आप इसको कर रहे हो इस काम को, पहले ध्यान रख लो कि यार वो टेबल वगैरह जहाँ पे आप रख के काम कर रहे हो वो एरिया क्लीन होना चाहिए, वो रूम साफ होना चाहिए। तो ये बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी। अभी तक मैं पीसीबी का एक ये वाला स्क्रू, एक ये वाला स्क्रू, दो स्क्रू, एक स्क्रू यहाँ पे था तीन, और उसके अलावा यहाँ पे बैक साइड में भी एक स्क्रू है, चौथा स्क्रू यहाँ पे, पांच स्क्रू टोटल यहाँ पे भी हैं। तो ये पांच स्क्रू मुझे खोलने हैं। और ये रहा यहाँ बैक साइड में पांचवा स्क्रू, तो इसको भी मुझे जो है खोलना पड़ेगा। तो मैं इनको खोल लेता हूँ फटाफट से, उसके बाद मैं आगे का प्रोसेस आपको दिखाता हूँ। तो ये ऊपर वाला जो स्क्रू मैंने खोला था इसको हटाया तो यहाँ पे रिबन वायर जो है लगी हुई है, आप देख सकते हैं। तो इसको भी हमें रिमूव करना पड़ सकता है। तो वो पांच स्क्रूज के अलावा उसके ऊपर यहाँ पे पीसीबी के जो दो स्क्रूज लगे हैं, ये वाला और ये वाला, इसको भी खोलना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें पीसीबी रिमूव करनी पड़ेगी। तो ये भी मैं पहले खोल लेता हूँ इसको।
पेज अंदर गिर गया है, तो आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है। मैं तो निकाल लूँगा। अब यहाँ पर ये जो टेप लगा हुआ है इसको मैं हमें हमें थोड़ा सा हटाना पड़ेगा, क्योंकि हमें यहाँ पे वायर्स को जो है रिमूव करना है। तो ये बहुत ध्यान रखने वाली चीज़ है, कहीं ऐसा ना हो जैसे ये रिबन वायर इस पर चिपकी हुई है कि रिबन वायर ख़राब हो गई, कट गई, तो फिर तो आपका प्रोजेक्टर ही ख़राब हो जाएगा। यहाँ लॉक लगा होता है, इस लॉक को हमें उठाना होता है। उठाने के बाद में ये रिबन वायर यहाँ से ईजिली निकल जाती है कुछ इस तरीके से। ये वाली जो हमारा पोर्ट था ये हमारे बटन्स की वायर थी जो पहले से ऊपर से लगी हुई थी। उसके अलावा यहाँ पे और तीन वायर्स हैं, यहाँ पे एक वायर है, यहाँ पे एक वायर है। तो ये सब वायर्स हमें हटानी है। वाईफाई वाली वायर है ये। और ये काम जब भी आप करो तो आपको बस ये ध्यान रखना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। इसमें बहुत आराम से करने वाला काम है, जल्दबाजी करोगे तो आपका काम ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो पीसीबी के तीन स्क्रूज थे, मैंने आराम से खोल लिए हैं कुछ इस तरीके से। ये तीन स्क्रू खुल गए हैं पीसीबी के। अब इसके नीचे जो ये प्लास्टिक का पैनल है इसके पांच स्क्रूज हम पहले ही खोल चुके थे, दो स्क्रू यहाँ पे और हैं, तो इन दो स्क्रूज को भी मैं खोल लेता हूँ। एक यहाँ पे है और एक इसी के बगल में है, ये वाला। तो इत्मीनान का काम है, जल्दबाजी यहाँ पे बिल्कुल भी हमें जो है नहीं करनी है। तो आप देखो ये प्लास्टिक का जो बोर्ड है ये पूरा का पूरा आराम से निकल रहा है, लेकिन अभी मैंने यहाँ पे वायर्स नहीं खोली है और ना ही आपको खोलनी है कोई भी वायर। बस आपको इतना हिस्सा जो है इसको साइड में इस तरीके से कर देना है बस, क्योंकि यहाँ पे अगर और धूल चली गई ना तो अच्छा खासा प्रोजेक्टर आपका ख़राब हो जाएगा। तो मैंने कोई भी वायर पीसीबी से नहीं निकाली है, मैंने सिर्फ इस बोर्ड को हल्का सा ऊपर की तरफ उठाया है बस। अब जो मैंने आपको कॉटन बड्स दिखाए थे ये वाले, इसमें से हम एक कॉटन बड ले लेंगे, एक से काम हो जाएगा हमारा। ये वाला कॉटन बड आपको लेना है। प्रोजेक्टर को थोड़ा सा मैं पीछे कर देता हूँ ताकि आप आराम से देख सकें। यहाँ पे इस तरह के कपड़े का भी यूज़ आपने नहीं करना है, ये ध्यान रखना है आपने। एक कॉटन बड आपने लेना है इस तरीके से, इसको पहले हाथ से यूं कर लीजिए एक बार रोटेट, ताकि जो कॉटन है उसका कोई भी रेशा इस लेंस के ऊपर ना चिपके। अब आपने ये कॉटन बड लेना है इस तरीके से, अंदर डालना है बिल्कुल इसके। यहाँ पे आप देख सकते हैं, दिख गया होगा आपको। तो अंदर की तरफ में जहाँ जहाँ आपको डस्ट दिख रही है वो डस्ट आप इससे बड़े आसानी से इस तरीके से क्लीन कर सकते हैं। बहुत आराम से करना है आपको ये काम, जहाँ जहाँ आपको डस्ट दिख रही है उसको आप क्लीन कर लीजिए इस तरीके से। तो आपका जो लेंस है उसमें जो भी डस्ट आ रखी है अंदर थोड़ी बहुत, वो इस तरीके से क्लीन हो जाएगी। अब अगर आपने अपना प्रोजेक्टर ऐसी जगह रखा कि भाई साहब धूल से भरा हुआ है अंदर बहुत बुरा, उस केस में आप कुछ नहीं कर पाओगे, आपका प्रोजेक्टर ख़राब हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर पोलराइज ग्लास लगा होता है, दूसरा रिफ्लेक्टर लगा होता है, वो सब पे स्क्रैचेस आ जाएंगे, उसको आप फिर इससे साफ़ नहीं कर पाओगे अगर धूल से भरा हुआ है बहुत ज़्यादा तो। फिर तो आप किसी प्रोफेशनल की ही मदद लीजिए इस काम के लिए। तो ये रहा मेरा कॉटन बड, और इस तरीके से मैंने अंदर का जो लेंस का जितना भी डस्ट है वो साफ़ कर लिया है। मुझे तकरीबन यहाँ पे दो से तीन मिनट लगे हैं और मैंने पूरा डस्ट साफ़ कर लिया है काफ़ी बढ़िया तरीके से। अब मैं ये माइक्रोफाइबर क्लॉथ से आगे का एरिया साफ़ कर लेता हूँ धीरे से, और साथ में मेरे को ये भी दिख जाएगा कि अंदर कोई डस्ट बचा हुआ है या नहीं। तो अब मैं यहाँ पे अगर देखूँ यहाँ से तो मुझे अंदर की तरफ में कोई भी डस्ट नहीं दिख रहा है, क्योंकि मैंने काफ़ी अच्छे से जो है इससे क्लीन कर लिया है। तो अब मेरा प्रोजेक्टर अंदर से बिल्कुल अच्छे तरीके से साफ़ हो चुका है। अब बहुत बड़ी चीज़ बता रहा हूँ, बहुत काम की चीज़ बता रहा हूँ। प्रोजेक्टर अभी खुला है, क्लीन हो चुका है, प्रोजेक्टर के अंदर फ़ैन लगा होता है। इस समय पे प्रोजेक्टर को ऑन मत करना। कहीं आप सोचो कि मैं चेक कर लूँ मेरा प्रोजेक्टर ठीक से काम कर रहा है कि नहीं, इस समय पे प्रोजेक्टर को ऑन मत करना। कोई भी तार हमने नहीं निकाली है, पीसीबी को हमने नहीं छेड़ा है, बिल्कुल भी हमने कोई पंगा नहीं लिया है, हमने सिर्फ इसका लेंस क्लीन किया है और हमने कुछ नहीं किया है। तो इस समय प्रोजेक्टर को ऑन मत करना, वरना क्या होगा, इसका फ़ैन चलेगा, बाहर की अगर कोई भी डस्ट पार्टिकल, क्योंकि इतना इतना डस्ट पार्टिकल होता है जो कभी भी आ जाएगा वो फिर चिपक जाएगा उसके ऊपर। लेकिन क्योंकि मैं आपको डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखा रहा हूँ तो मैं इसको आपको ऑन करके दिखाऊंगा। यहाँ पे आईआर सेंसर लगा हुआ है, तो मैं रिमोट से जो है इसको ऑन करके दिखा दूंगा। लेकिन फिर से कह रहा हूँ, भूल के भी ये गलती मत करना। मैं खाली डेमोन्स्ट्रेशन के लिए आपको दिखा रहा हूँ कि ये प्रोजेक्टर यहाँ से मैं, ये इसका रिमोट है, ऑन कर रहा हूँ, इसको ऑन हो जाएगा। और ऊपर लाइट है, जैसे ही ऑन होगा तो क्योंकि इसकी लाइट सामने कैमरा पे पड़ेगी तो यहाँ पे जो है डार्कनेस अपने आप आ जाएगी। यहाँ पे लगा हुआ है इसका फ़ैन, ये देखो यहाँ पे लगा हुआ है इसका फ़ैन, ये लगी हुई है इसकी हीट सिंक, ठीक है। तो मैं ऑन करके आपको दिखा रहा हूँ, ऑन हो चुका है। और ऑन होने के बाद में यहाँ पे मुझे कैमरा में आपको नहीं दिखेगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि मुझे बहुत क्लियरली दिख रहा है आंखों से, जैसे ये फ़ैन चल रहा है तो धूल उड़ती हुई मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। तो ये चीज़ आप मत करना, मैंने आपको लेंस क्लीन करना सिखा दिया है बहुत ही आसान तरीके से। उसके बाद में मैं इसको जो है अब पैक कर देता हूँ, एक बार थोड़ा सा इसको और क्लीन करके इसको मैं जो है बंद कर देता हूँ। अब क्योंकि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि इसको ऑन करोगे तो धूल उड़ती हुई नज़र आएगी। आप ध्यान से आप देखो ये बाहर की तरफ में कितनी धूल है। तो जैसे मैं फिंगर लगा रहा हूँ ना, आप अंदर की तरफ में आपने कहीं भी हाथ नहीं लगाना है, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, बिल्कुल आपने हाथ नहीं लगाना है।
तो ठीक है, मैंने आपको क्लीनिंग का प्रोसेस दिखा दिया है प्रोजेक्टर का, और प्रोजेक्टर के अंदर क्या क्या पार्ट्स होते हैं, किस तरह से काम करता है, उसके ऊपर ऑलरेडी मैं टीयर डाउन वीडियो बना चुका हूँ, तो वो वीडियो आप मेरे चैनल पे देख लेना। मैंने आपको दिखा दिया है कि प्रोजेक्टर, आप आवाज़ सुन रहे हो, यहाँ पे फ़ैन की आवाज़ आ रही है, प्रोजेक्टर को आप किस तरह से क्लीन कर सकते हो। फिर से कह रहा हूँ एक बात, अगर बेसिक नॉलेज नहीं है तो इन चीज़ों को घर पे मत करना, ख़राब हो जाएगी आपकी चीज़। फिर कमेंट में आके मुझे मत बोलना, मैं इसकी कोई भी जिम्मेदारी मेरी नहीं है। फिर आपको बेसिक नॉलेज है तभी इसको खोलना। बहुत ज़्यादा डस्ट अगर आपको दिख रही है प्रोजेक्टर के अंदर धूल, तो फिर किसी बढ़िया से प्रोफेशनल मैकेनिक के पास में जाइए, उसी से ये चीज़ें जो हैं करवाइए, आप खुद से पंगे मत लेना। लेकिन जो बेसिक चीज़, बेसिक नॉलेज जानते हैं, क्योंकि रिक्वेस्टेड वीडियो है, बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था इस चीज़ के ऊपर कि यार एक बार करके दिखा दो, इस प्रोजेक्टर के अंदर की लेंस में डस्ट आ गई है, खुद साफ़ करना चाहते हैं, तो वो मैंने आपको यहाँ पे एक बेसिक आइडिया दे दिया है। बहुत आसान तरीके से आप कर सकते हो। ये वाला जो क्लॉथ है इसको अंदर की तरफ यूज़ मत करना, ये सिर्फ बाहर के काम आता है। बाहर को इस तरीके से हम लेंस क्लीन कर लेते हैं, तो बाहर का लेंस क्लीन करने के लिए ये सही है। अंदर के लिए मैंने आपको बता दिया है कि आप इस तरह का कॉटन बड का पैकेट ले लो, किसी भी मेडिकल की शॉप में मिल जाएगा, और अंदर से आप इसको इस तरीके से क्लीन कर लो। तो ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आ सकती है। और अगर आपको प्रोजेक्टर लेना है, ये वाला, ये एक एंड्रॉयड प्रोजेक्टर है, आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। काफ़ी कमाल का प्रोजेक्टर है, मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ तकरीबन एक डेढ़ साल से, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस इसकी मिल जाती है। इसमें सेट टॉप बॉक्स भी लगा सकते हो, इसमें आप बहुत सारी कनेक्टिविटी पोर्ट्स लगा हैं, इसमें यूएसबी का ऑप्शन है। लेकिन इसमें सबसे अच्छी बात है क्योंकि ये एंड्रॉयड पे काम करता है, तो इसमें डायरेक्टली ऐप इंस्टॉल करके आप बहुत सारी चीज़ें डायरेक्टली इंटरनेट से कनेक्ट करके देख सकते हो। तो ये इसमें फ़ायदा होता है, मोबाइल की स्क्रीन वगैरह भी इसमें कास्ट हो जाती है, चाहे वो एंड्रॉयड हो चाहे वो आईफोन हो। तो ये प्रोजेक्टर अगर लेने का सोच रहे हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और कुछ रिकमेंडेड Best Buy प्रोजेक्टर्स के लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब फिलहाल में मैं इसको जो है पैक कर देता हूँ, बंद कर देता हूँ आप लोगों के सामने एक बार, और इसको फिर हम एक बार में पैक कर देते हैं। प्रोजेक्टर हमारा अच्छे से काम कर रहा है, किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं है, तो इसको अब मैं बंद कर देता हूँ। तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं आपको हमेशा कुछ ना कुछ नया दिखाता हूँ, कुछ अमेजिंग से गैजेट्स दिखाता हूँ। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर करो, कमेंट जो ज़रूर कर देना यार इस वीडियो के नीचे कि बता देना कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। और कोई सवाल है तो मैं आपसे यही कहूँगा कि इंस्टाग्राम पे जाइए, इंस्टाग्राम पे अगर आपका अकाउंट है या फेसबुक पे आपका अकाउंट है br tech films, video के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है वैसे, तो इंस्टाग्राम या फेसबुक पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और कमेंट ज़रूर करना इस वीडियो के नीचे, लाइक करना इसको मत भूलना, ठीक है। तो अब मैं इसको बंद कर लेता हूँ अपने आप आराम से, एक बार उसी तरीके से जिस तरीके से हमने इसे खोला था। पोर्ट्स को मिलाना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, तो मैं इसे बंद कर लेता हूँ और अगले video में मिलूँगा। और ये बंद करने से पहले एक चीज़ मिस आउट कर दिया था जो आपको भी अब बता देता हूँ साथ साथ में, क्योंकि ये भी दिखाना ज़रूरी है ताकि आप लोग इस तरह की गलती ना करें। यहाँ पे नीचे दो स्क्रूज हैं जिसको मैं पहले बंद कर देता हूँ, और ये स्क्रू बंद करने के बाद में जो है पीसीबी, उसके बाद मैं लगाऊंगा। स्क्रूज को हमेशा कभी भी बहुत ज़्यादा मत कसना, बेकार में ज़्यादा कसोगे तो कई बार प्लास्टिक है यार, टूट सकता है, दिक्कत हो सकती है। पीसीबी के अब मेरे को यहाँ पे पेज लगाने हैं, ये पेज लगाने हैं मुझे, जो मैंने जितने भी पेज खोले थे। और कवर मुझे इसके ऊपर लगाना है। कवर की मैंने सिर्फ एक तार खोली हुई थी, ये रिबन वायर है जिसको यहाँ पे मैं इंसर्ट कर दूंगा और इसको यहाँ पे उसके बाद मैं लॉक कर दूंगा। तो ये सारा प्रोसेस अब मैं कर लूँगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, यहाँ पे रिबन वायर को लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अच्छे तरीके से सीधी लगनी चाहिए, टेढ़ी नहीं लगनी चाहिए। और उसके बाद में यहाँ पे इसको लॉक कर देते हैं। बस वायर्स हमारी सारी लग चुकी हैं, बस वायर्स को जो है आराम से अरेंज कर देंगे यहाँ पे हम। और इसके बाद में मुझे सारे यहाँ पे जितने भी मैंने स्क्रूज खोले थे उनको मैं लगा देता हूँ। और उसके बाद में हमारा प्रोजेक्टर बाकी वापस रेडी टू यूज़ है। तो अगले video में मिलता हूँ कुछ और कमाल के गैजेट्स के साथ, कुछ अमेजिंग टेक के साथ। ज़रूर जाइए मेरे इंस्टाग्राम पे और फॉलो कीजिए, और इस video के नीचे कमेंट ज़रूर करना। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर इस तरह का प्रोजेक्टर आप खरीदना चाहते हो तो पूरे रिव्यूज़ मेरे चैनल पे मिल जाएंगे।